हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका इस चैनल पर। साथियों, आज हम एनसीईआरटी क्लास इलेवेंथ का एक इम्पॉर्टेंट चैप्टर आपके सामने लेके आए हैं, जिसका नाम है excretory product and their elimination. साथियों, ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट चैप्टर है और इस चैप्टर से एग्ज़ाम में बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनते हैं और इस चैप्टर से नीट एग्ज़ाम में एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो चलिए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और मैं आपको इस चैप्टर को छोटे-छोटे टॉपिक्स में तोड़कर पढ़ाऊंगा। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। तो आज का हमारा टॉपिक है एक्सक्रीशन और types of excretory organ in animals, यानी एक्सक्रीशन क्या होता है इसको डिटेल में अध्ययन करेंगे। उसके बाद types of excretory organ in animals, इस पर हम धुआं उड़ा देंगे। क्या उड़ा देंगे? धुआं उड़ा देंगे। ठीक है, चलिए सबसे बात पहले बात करते हैं एक्सक्रीशन क्या होता है। ठीक है, जैसे मान लीजिए ये एक ऑर्गेनिज्म है, ये एक ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, ये एक ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। अगर ये ऑर्गेनिज्म है तो इसके अंदर केमिकल रिएक्शन होते होंगे, केमिकल रिएक्शन। अगर ये ऑर्गेनिज्म है तो इसके अंदर बहुत सारे केमिकल रिएक्शन होते होंगे और केमिकल रिएक्शन के परिणाम स्वरूप क्या बनता होगा? मेटाबॉलिक वेस्ट बनता होगा। क्या बनता होगा? मेटाबॉलिक, मेटाबॉलिक वेस्ट। ये मेटाबॉलिक वेस्ट कौन-कौन से हो सकते हैं? ये मेटाबॉलिक वेस्ट हमारे हो सकते हैं कार्बन डाइऑक्साइड हो सकता है, और क्या हो सकता है? लैक्टिक एसिड हो सकता है, ठीक है, और क्या हो सकता है? और हो सकता है नाइट्रोजिनस वेस्ट, नाइट्रोजिनस वेस्ट, ये हो सकते हैं। तो ये ऑर्गेनिज्म है, इसके अंदर बहुत सारे केमिकल रिएक्शन होते होंगे और केमिकल रिएक्शन के परिणाम स्वरूप क्या बनता है? Metabolic waste. और ये मेटाबॉलिक वेस्ट को बॉडी से रिमूव करने का जो प्रोसेस होता है उसी को एक्सक्रीशन कहते हैं। समझ में आ गया एक्सक्रीशन क्या है? किसी भी ऑर्गेनिज्म के बॉडी में बहुत सारे केमिकल रिएक्शन होते होंगे और केमिकल रिएक्शन के दौरान बहुत सारे मेटाबॉलिक पाथवे चलते हैं और मेटाबॉलिक पाथवे बहुत सारे चलते हैं, उसके परिणाम स्वरूप मेटाबॉलिक वेस्ट बनता है। और मेटाबॉलिक वेस्ट CO2 हो सकता है, लैक्टिक एसिड हो सकता है, नाइट्रोजिनस वेस्ट हो सकता है। इन सबको बॉडी से बाहर निकालने का प्रोसेस जो होता है वो एक्सक्रीशन होता है। ठीक है, उसी को क्या बोलते हैं, एक्सक्रीशन। तो आपको एक्सक्रीशन समझ में आ गया होगा। अब ये नाइट्रोजनस वेस्ट जनरली हमारे एनसीईआरटी के चैप्टर में तीन दिए हैं। नाइट्रोजनस वेस्ट ये तीन टाइप के हो सकते हैं। एक हो सकता है अमोनिया, अमोनिया हो सकता है, और क्या हो सकता है, यूरिया हो सकता है, और यूरिक एसिड। ये तीन हो सकते हैं। नाइट्रोजनस वेस्ट तीन ही दिया है एनसीईआरटी चैप्टर में, अमोनिया, यूरिया, यूरिक एसिड। समझ में आ गया? तो आइए एक्सक्रीशन का डेफिनेशन मैं नेक्स्ट स्लाइड में लिखा हूं, आपको बता देता हूं। Removal of metabolic waste, removal of metabolic waste like CO2, lactic acid and nitrogenous waste like ammonia, urea, uric acid which produce in our body during different metabolic process called excretion. समझ में आ गया? मतलब मेटाबॉलिक वेस्ट जैसे CO2, lactic acid या nitrogenous waste ammonia, urea, uric acid, ये सब जो है वो कब बनते हैं? डिफरेंट मेटाबॉलिक पाथवे के दौरान हमारी बॉडी में बनते हैं और इनको बॉडी से रिमूव करने का प्रोसेस ही क्या कहलाता है, एक्सक्रीशन कहलाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम लेते हैं कि हमारी बॉडी के अंदर ग्लूकोज का ब्रेकडाउन कैसे होता है। ठीक है, हमारे बॉडी के अंदर ग्लूकोज का ब्रेकडाउन यानी कैटाबॉलिज्म ऑफ ग्लूकोज कैसे होता है। जब ग्लूकोज का ब्रेकडाउन एरोबिक, एरोबिक यानी ऑक्सीजन प्रेजेंट, जब ग्लूकोज का ब्रेकडाउन ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है तो सिक्स सी ओ टू बनता है और सिक्स एच टू ओ बनता है और अड़तीस ए टी पी के मॉलिक्यूल हमको मिलते हैं। लेकिन जब ग्लूकोज का ब्रेकडाउन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है तो हमको दो मॉलिक्यूल ऑफ लैक्टिक एसिड ये मिलते हैं और दो एटीपी हमको मिलता है। ओके, और ये टू लैक्टिक एसिड और सिक्स सी ओ टू ये दोनों क्या है, ये दोनों हमारा मेटाबॉलिक वेस्ट है। क्या है, मेटाबॉलिक वेस्ट है। जैसे मान लीजिए हमने ग्लूकोज लिया, ठीक है, ग्लूकोज लिया तो हमारे बॉडी में जब ऑक्सीजन जहां पर रहेगा वहां पर अगर ग्लूकोज ब्रेकडाउन होगा तो हमारा सिक्स सी ओ टू और सिक्स एच टू ओ और थर्टी एट ए टी पी molecule मिलेंगे। लेकिन अगर बॉडी में कहीं पर ऑक्सीजन नहीं है और वहां पर ग्लूकोज का ब्रेकडाउन हो गया तो हमको दो लैक्टिक एसिड के मॉलिक्यूल मिलेंगे और दो एटीपी मिलेगा। और ये जो सी ओ टू और लैक्टिक एसिड है ये क्या है, मेटाबॉलिक वेस्ट है। ओके, समझ में आ गया आपको? आगे बढ़ते हैं।
अब हम बात करने वाले हैं साथियों जो नाइट्रोजिनस वेस्ट है, मैं नाम लिख देता हूं नाइट्रोजिनस, नाइट्रोजिनस वेस्ट। हमने क्या क्या बताया नाइट्रोजिनस वेस्ट? मैंने तीन टाइप के नाइट्रोजिनस वेस्ट बताए आपको। पहला है अमोनिया, अमोनिया, दूसरा है यूरिया और तीसरा है यूरिक एसिड। अब हम इसके बारे में टाइप्स ऑफ नाइट्रोजिनस वेस्ट इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि अमोनिया, यूरिया और यूरिक एसिड। अब बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा टॉक्सिक कौन है। अमोनिया, यूरिया और यूरिक एसिड में सबसे ज़्यादा मतलब खतरनाक कौन है? तो सबसे ज़्यादा खतरनाक अमोनिया है। सबसे ज़्यादा खतरनाक कौन है? अमोनिया है। और अमोनिया इतना ज़्यादा खतरनाक है कि इसको हम अपनी बॉडी में स्टोर नहीं कर सकते हैं। अमोनिया इतना खतरनाक होता है कि हम बॉडी में स्टोर नहीं कर सकते। यानी सबसे ज़्यादा टॉक्सिक कौन है? अमोनिया है। फिर उससे कम टॉक्सिक कौन है? यूरिया है। और सबसे कम टॉक्सिक कौन है? यूरिक एसिड है। यूरिक एसिड, समझ में आ गया? सबसे ज़्यादा टॉक्सिक कौन है? अमोनिया है। उससे कम टॉक्सिक कौन है? यूरिया है। उससे भी कम टॉक्सिक कौन है? यूरिक एसिड है। जो जितना ज़्यादा टॉक्सिक यानी जो जितना ज़्यादा जहरीला होता है उसको बॉडी से रिमूव करने के लिए उतना ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है। समझ में आ गया मैंने क्या बोला? जो जितना ज़्यादा टॉक्सिक है उसको रिमूव करने के लिए, उसको बॉडी से रिमूव करने के लिए वाटर की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। अब हम मैं लिखता हूँ removal of water for their requirement, removal, removal of toxic substance from body और required of water, required of H two O मैं लिख देता हूं, ठीक है। मतलब जो जितना ज़्यादा टॉक्सिक है उसको रिमूव करने के लिए उतना ज़्यादा हमको क्या ज़रूरत होती है? वाटर की। तो सबसे ज़्यादा वाटर की ज़रूरत किसको रिमूव करने के लिए होगा बताइए आप? सबसे ज़्यादा टॉक्सिक कौन है? अमोनिया। जब अमोनिया सबसे ज़्यादा टॉक्सिक है तो इसको रिमूव करने के लिए सबसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर लिखते हैं अमोनिया। अमोनिया को रिमूव करने के लिए सबसे ज़्यादा वाटर की रिक्वायरमेंट होती है। उससे कम रिक्वायरमेंट होती है वाटर की यूरिया को रिमूव करते टाइम, और सबसे कम वाटर की रिक्वायरमेंट होती है यूरिक एसिड को रिमूव करते टाइम। तो ये ऑर्डर आपको याद रखना होगा कि टॉक्सिक सबसे ज़्यादा कौन है? अमोनिया है। उससे कम कौन टॉक्सिक है? यूरिया है। और सबसे कम टॉक्सिक कौन है? यूरिक एसिड है। जो जितना ज़्यादा टॉक्सिक है उसके लिए उतना ज़्यादा वाटर की रिक्वायरमेंट होती है बॉडी से रिमूव करने के लिए। तो अमोनिया सबसे ज़्यादा टॉक्सिक है तो बॉडी से रिमूव करने के लिए सबसे ज़्यादा पानी लेगा। यूरिया उससे कम टॉक्सिक है तो बॉडी में रिमूव करने के लिए यूरिया कम वाटर लेगा। और यूरिक एसिड सबसे कम टॉक्सिक है तो सबसे कम वाटर लेगा बॉडी से रिमूव होने के लिए। ओके, तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर एक स्लाइड बनाया है, आपको दिख रहा होगा। अगर हम बात करें अपना, मतलब हम ह्यूमंस हैं तो हम ह्यूमंस हैं तो हम क्या खाते हैं? प्रोटीन खाते हैं। हम क्या खाते हैं? प्रोटीन। और प्रोटीन किससे बनता है? अमीनो एसिड से बनता है। अमीनो एसिड से, एमिनो एसिड से, और एमिनो एसिड से ही क्या बनता है? अमोनिया बनता है, उससे यूरी, यूरिया बनता है। तो आइए कैसे बनता है मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए ये एक ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, इसने प्रोटीन लिया, इसने किस क्या लिया? प्रोटीन लिया, और प्रोटीन बॉडी में ब्रेक होकर क्या बनाएगा? Amino acid, amino, amino acid बनाएगा। और ये एमिनो एसिड कहाँ पर जाता है? लिवर में। लिवर में जाएगा और डी एमिनेशन प्रोसेस के द्वारा अल्फा कीटो एसिड बनाएगा। जो हमारा अमोनिया है वो लीवर में जाएगा, लीवर में डी एमिनेशन का प्रोसेस होगा और amino acid alpha keto acid बना लेगा। और अल्फा कीटो एसिड क्या करेगा? एनर्जी, एनर्जी देगा डिफरेंट मेटाबॉलिक रिएक्शन के लिए, ठीक है। और जो डीएमिनेशन का प्रोसेस होगा उसमें NH2 अलग हो जाएगा और यहाँ पर NH3 बन जाएगा, अमोनिया बन जाएगा। ये जो अमोनिया है ये हमारे लीवर के अंदर एक प्रोसेस होता है, उसको बोलते हैं ऑर्निथिन साइकिल। उसको क्या बोलते हैं? ऑर्निथिन, हिंदी में लिख देता हूं ऑर्निथिन साइकिल, ठीक है। ऑर्निथिन साइकिल के थ्रू अमोनिया जो है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा? यूरिया में। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि लिवर के अंदर डीएमिनेशन का प्रोसेस होता है जिसमें क्या होता है, लिवर में अमोनिया जो होता है वो यूरिया में कन्वर्ट हो जाता है और अमोनिया यूरिया में एक साइकिल के द्वारा कन्वर्ट होता है जिसका नाम है ऑर्निथिन साइकिल। क्या बोलते हैं? ऑर्निथिन साइकिल। तो समझ में आ गया होगा। और अमोनिया भी हमारा क्या है? नाइट्रोजनस वेस्ट है, और यूरिया भी क्या है? नाइट्रोजनस वेस्ट है। समझ में आ गया? ये, ये स्लाइड आपको समझ में आया होगा। ये ऑर्गेनिज्म है, इसने अमीनो, इसने क्या लिया? प्रोटीन लिया। प्रोटीन बाद में बॉडी में जाकर किसमें ब्रेकडाउन हो जाएगा? अमीनो एसिड में। और अमीनो एसिड जो होता है वो उसका स्ट्रक्चर ये होता है और उसमें जो एन एच टू होता है वो एमिनो ग्रुप होता है। वो जब अलग हो जाता है तो अल्फा कीटो एसिड बनता है, जो बॉडी में क्या देता है, एनर्जी देता है डिफरेंट केमिकल रिएक्शन के लिए। और जो लीवर होता है उसमें डीएमिनेशन का प्रोसेस चलता है और जो अमोनिया होता है वो ऑर्निथिन साइकिल के थ्रू लीवर के अंदर यूरिया में कन्वर्ट हो जाता है। ओके, समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ नाइट्रोजनस वेस्ट, जो मैंने आपको बताया अमोनिया, यूरिया और यूरिक एसिड, इसके बारे में हम डिटेल में अध्ययन करेंगे। ठीक है, तो अमोनिया के बारे में मैंने कुछ पॉइंट्स लिखा है। अमोनिया क्या है? प्राइमरी नाइट्रोजनस वेस्ट है जो प्रोड्यूस होता है सभी ऑर्गेनिज्म में। अमोनिया क्या है? प्राइमरी नाइट्रोजनस वेस्ट है जो सभी ऑर्गेनिज्म में प्रोड्यूस होता है। और मैंने आपको बताया कि अमोनिया सबसे ज़्यादा टॉक्सिक होता है, यानी हाईली टॉक्सिक होता है, और इसको बॉडी में स्टोर भी नहीं किया जा सकता, यानी not storable in our body. और ये ब्लड में भी सलूबल होता है लेकिन कम होता है। और removal required lot of water, for removal required lot of water, मतलब अमोनिया को रिमूव करने के लिए बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है। ओके, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी आप याद रखिएगा कि अमोनिया डिफ्यूज हो जाती है बॉडी सरफेस से या गिल से through ammonium ion. Ammonium ion के फॉर्म में अमोनिया बॉडी से रिमूव हो जाती है अमोनियम आयन के रूप में। अमोनिया जो होता है वो बॉडी सरफेस से अमोनियम आयन के रूप में रिमूव हो जाती है। ठीक है, और जो हमारा किडनी होता है, ये एनसीईआरटी की लाइन है, kidney do not play any significant role role in removal of ammonium ion, यानी अमोनियम आयन या अमोनिया के रिमूव होने के लिए किडनी कोई भी रोल अपना अदा नहीं करती है। ओके, और जो ऑर्गेनिज्म अमोनिया को रिमूव करते हैं, जो ऑर्गेनिज्म अमोनिया को रिमूव करते हैं वो अमोनोटेलिक कहलाते हैं। जो एनिमल्स या जो ऑर्गेनिज्म अमोनिया को रिमूव करते हैं Ammonotelic animals कहलाते हैं। ओके, और Ammonotelic animals क्या होंगे, जो क्या रिमूव करेंगे, अमोनिया को। एग्जाम्पल क्या है, एक्वाटिक आर्थ्रोपोड। एक चीज याद रखिएगा, जब भी एक्वाटिक ऑर्गेनिज्म होंगे तो वो हमेशा अमोनिया रिमूव करेंगे। ये जनरल कॉन्सेप्ट है, जो भी जलीय जीव होते हैं वो सामान्यतः अमोनिया रिमूव करते हैं। ठीक है, और बोनी फिश ये भी अमोनिया रिमूव करेगी। और एम्फीबिया लार्वा, एम्फीबिया का जो लार्वा होता है जिसका नाम टैडपोल होता है, वो भी अमोनिया रिमूव करता है। ठीक है, तो याद रखिएगा Ammonotelic animals कौन होते हैं, जो अमोनिया को अपनी बॉडी से रिमूव करते हैं। उसका एग्जाम्पल कौन है, एग्जाम्पल है एक्वाटिक आर्थ्रोपोड, बोनी फिश और एम्फीबिया लार्वा। अब हम बात करते हैं यूरिया की। तो यूरिया मैंने आपको बताया कि हमारी बॉडी के अंदर, लीवर के अंदर यूरिया बनता है। तो produce in liver from ammonia. Liver किससे बनता है, मतलब यूरिया किससे बनता है? अमोनिया से बनता है। कहाँ पर बनता है? लीवर में बनता है। और किसके द्वारा बनता है? Ornithine cycle. ये पॉइंट मैंने आपको पिछले स्लाइड में बता दिया है, ठीक है। एक बार फिर से सुन लीजिएगा कि जो यूरिया होता है वो हमारे लीवर के अंदर बनता है और किससे बनता है? अमोनिया से बनता है। और किस साइकिल के द्वारा बनता है? ऑर्निथिन साइकिल के द्वारा बनता है। ये लीस लेस टॉक्सिक होता है और लेस सोल्यूबल भी होता है। For removal required less amount of water. इसको मैंने आपको समझा दिया। अमोनिया सबसे ज़्यादा टॉक्सिक है, उसको रिमूव होने के लिए सबसे ज़्यादा वाटर लगेगा। यूरिया उससे कम टॉक्सिक है तो उससे कम वाटर लगेगा। और जो यूरिया होता है स्मॉल अमाउंट वो हमारे ब्लड में भी होती है और हमारे किडनी में भी स्टोर होता है। Small amount store in blood and kidney. और किडनी में क्यों होता है स्टोर? मेंटेन ऑस्मोलैरिटी। ऑस्मोलैरिटी को मेंटेन करने के लिए थोड़ा सा यूरिया हमारे किडनी के अंदर होता है, ठीक है। और जो ऑर्गेनिज्म यूरिया रिमूव करते हैं उनको यूरियोटेलिक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? यूरियोटेलिक। क्या बोलते हैं? यूरियो, यूरियोटेलिक। और इसका एग्जाम्पल क्या है? एम्फीबिया जो एडल्ट है और कार्टिलेजिनस फिश, ओके, और मैमल्स। ये तीन एग्जाम्पल हैं, ये आपको याद रखने हैं। एम्फीबिया, एडल्ट एम्फीबिया याद रखिएगा, एडल्ट लाल, लार्वल नहीं। अगर यहाँ लार्वा होता तो क्या होगा, वो हमारा अमोनोटेलिक होगा। लेकिन यहाँ पे एम्फीबिया कैसा है, एडल्ट है, तो यूरी, यूरियोटेलिक होगा, यानी यूरिया रिमूव करेगा। और कार्टिलेजिनस फिश हो जाएगा और मैमल्स, मैमल्स आपको पता है यूरिया रिमूव करते हैं। अब हम बात करते हैं यूरिक एसिड। यूरिक एसिड जो रिमूव करते हैं वो बर्ड्स होते हैं और रेप्टाइल्स होते हैं। बर्ड्स और रेप्टाइल्स ये यूरिक एसिड रिमूव करते हैं। और ये यूरिक एसिड, अ, प्रोड्यूस किससे होते हैं? प्रोटीन मेटाबॉलिज्म के थ्रू प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। It is major product of protein metabolism, ठीक है। और यूरिक एसिड लीस्ट टॉक्सिक होता है, for removal required least amount of water. समझ में आ गया होगा। सबसे कम पानी की जरूरत किसको होगी रिमूव करने के लिए? यूरिक एसिड को। और यूरिक एसिड सबसे कम टॉक्सिक होता है। और मैमल्स में यूरिक एसिड प्यूरिन्स के ब्रेकडाउन के थ्रू बनता है। मैमल्स में जो यूरिक एसिड होता है वो प्यूरिन्स के ब्रेकडाउन के फलस्वरूप बनता है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। ओके गाइस, मैं आपको बता भी देता हूँ कि कैसे ब्रेकडाउन होने पर बनता है। तो मैं यहाँ पर एक रिएक्शन लिख रहा हूँ, ये देखिए, ये हमारा प्यूरिन्स है, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ प्यूरिन्स यानी एडेनिन और ग्वानिन। ये ब्रेक किस में होता है? ये ब्रेक होता है ज़ैंथिन में। किस में ब्रेक होता है? ज़ैंथिन। ओके, ज़ैंथिन में। और फिर उसके बाद ज़ैंथिन ऑक्सीडेज एंजाइम इसको तोड़ देता है यूरिक एसिड में। यूरिक एसिड में जो ह्यूमंस होता है, ह्यूमंस में प्यूरिन होता है। प्यूरिन कौन होगा? एडेनिन और ग्वानिन। और ये ब्रेक, ब्रेक किस में होगा? ज़ैंथिन में। प्यूरिन किस में ब्रेक होगा? ज़ैंथिन में। और xanthine, xanthine oxidase enzyme, oxidase enzyme इसको यूरिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है। ओके, तो मैमल्स में भी यूरिक एसिड बनता है, लेकिन कैसे बनता है? जो प्यूरिन्स है वो ज़ैंथिन में ब्रेक होगा और ज़ैंथिन ज़ैंथिन ऑक्सीडेज एंजाइम के थ्रू यूरिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, और जो एनिमल्स यूरी, यूरिक एसिड को रिमूव करते हैं, जो एनिमल्स यूरिक एसिड को रिमूव करते हैं वो यूरिकोटेलिक कहलाते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, मैं काट के सही लिख देता हूँ, यूरिको, uricotelic, uricotelic animals. Okay, जो एनिमल्स यूरिक एसिड रिमूव करेंगे वो यूरिकोटेलिक एनिमल्स कहलाते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या है? इंसेक्ट है, बर्ड्स है और रेप्टाइल्स है। एग्जाम्पल क्या है? इंसेक्ट है, बर्ड्स है और रेप्टाइल्स है। ओके, अब हम बात करते हैं types of, types of excretory organ in animals. Okay, types of, types of excretory organ, excretory organ in animals, ये आपको याद रखना है। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं उसको मैं आपको बता देता हूँ। जैसे फ्लेम सेल, फ्लेम सेल्स जो होती हैं वो, अ, प्लेटी हेलमिन्थीज में एक्सेट्री ऑर्गन के रूप में जानी जाती हैं। प्लेटी हेलमिन्थीज, फ्लेम सेल जो होती हैं वो प्लेटी हेलमिन्थीज में एक्सेट्री ऑर्गन के रूप में जानी जाती हैं। ओके, दूसरा है मैल्पीजियन ट्यूबुल्स, मैल्पीजियन मैल्पीजियन ट्यूबुल्स ये हमको आर्थ्रोपोड में देखने को मिलती हैं, यानी इंसेक्ट में, इंसेक्ट इंक्लूडिंग कॉकरोच। ठीक है, मैल्पीजियन ट्यूबुल्स जो है एक्सिट्री ऑर्गन है किसमें? कॉकरोच में, और जो हमको कहाँ देखने को मिलती है? इंसेक्ट में। ओके, नेक्स्ट है एंटीनल ग्लैंड और green gland. Green gland, green gland हमको कहाँ पर एक्सिट्री ऑर्गन देखने को मिलेंगी? क्रुस्टेशियन। किसमें? क्रुस्टेशियन में, Crustacean like prawn, like prawn. Okay, next है किडनी। नेक्स्ट है किडनी। किडनी हमको एक्सिट्री ऑर्गन के रूप में कहाँ देखने को मिलेगी? All vertebrate. और एक और एग्जाम में पूछा जाता है हमारा renette cell, renette, renette cells, ये हमको देखने को मिलती हैं कहाँ पर? हमको देखने को मिलती हैं राउंड वार्म में। राउंड वार्म, राउंड वार्म कौन होगा? एस्केल हेलमिन्थीज। एस्केल हेलमिन्थीज में रेनेट सेल होती हैं जो किस आकार की होती हैं? एच शेप्ड होती हैं, वो हमको एक्सिट्री ऑर्गन के रूप में देखने को मिलती हैं। तो साथियों ये कुछ इंपॉर्टेंट एक्सिट्री ऑर्गन्स थे जो मैंने आपको बता दिए। फ्लेम सेल कहाँ मिलेंगी? प्लेटीहेलमिन्थीज में। मेलपीजियन ट्यूबुल्स कहाँ मिलेंगे? Insect including cockroach. Okay, green gland कहाँ मिलेंगी? जिनको एंटेनरी ग्लैंड भी बोलते हैं, क्रुस्टेशियन में मिलेंगी। और किडनी कहाँ पर मिलेगी? वर्टिब्रेट में, आल वर्टिब्रेट में। और रेनेट सेल जो एफ शेप्ड होते हैं वो कहाँ पर मिलेंगे? हमको राउंड वार में देखने को मिलेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको एक्सक्रीशन क्या होता है ये समझ में आ गया होगा। टाइप्स ऑफ एक्सिट्री प्रोडक्ट्स यानी अमोनिया, यूरिया, यूरिक एसिड, इसके बारे में समझ में आ गया होगा। और excretory organ in different animals ये भी समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम ह्यूमन एक्सिट्री सिस्टम को स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए thank you very much. Like कर दीजिएगा अगर वीडियो समझ में आ गई होगी।